यहाँ पे सिक्स माइक्रोफेराडे है, यहाँ भी सिक्स माइक्रोफेराडे है, यहाँ भी सिक्स माइक्रोफेराडे है, यहाँ भी सिक्स माइक्रोफेराडे है। आपको पता है व्हीट स्टोन ब्रिज की तरह इसे बना सकते हैं, लेकिन इस तरीके का कोई शेप दिखे तो समझ लेना ये भी व्हीट स्टोन ब्रिज का ही है। सिक्स को सिक्स से डिवाइड करेंगे वन आएगा, सिक्स को सिक्स से डिवाइड करेंगे वन आएगा। P upon Q equal to R upon S होता है, तो हमारा व्हीट स्टोन ब्रिज जो है बैलेंस होता है। उसका मतलब क्या होता है कि सी और बी पे पोटेंशियल सेम होगा। बैलेंस व्हीट स्टोन ब्रिज का मतलब होता है कि सी और बी पे पोटेंशियल सेम है। जब यहाँ पे पोटेंशियल सेम है तो इसके बीच का अक्रॉस का पोटेंशियल डिफरेंस जो है वो जीरो आएगा। पोटेंशियल डिफरेंस जीरो आएगा तो इस कैपेसिटर पे कोई भी चार्ज स्टोर नहीं होगा, क्योंकि वो स्टोर ही नहीं करेगा, क्योंकि पोटेंशियल डिफरेंस जीरो आ रहा है। तो इस सर्किट में इस capacitance का मतलब कोई नहीं है, ये इनइफेक्टिव है। जब इक्विवेलेंट capacitance निकालते हैं तो उसमें इसे कंसीडर नहीं करते हैं, तो इसे सिंपली आप हटा सकते हैं। तो अगर इसको आप हटाएंगे तो आप देखेंगे क्या हो जाएगा। इस रास्ते से देखिए, ये ऐसे गए, ऐसे गए, फिर ऐसे गए, फिर ऐसे गए। ये दोनों कैपेसिटर एक ही रास्ते में पड़ रहा तो सीरीज में है। ऐसे गए, ऐसे गए, फिर ऐसे गए, ये दोनों एक ही रास्ते में पड़ रहा है तो सीरीज में है। तो कुछ इसे ऐसा समझ के बना सकते हैं, मतलब दो कैपेसिटर ऊपर और दो कैपेसिटर नीचे, इस तरीके से आप समझ सकते हैं। और बीच वाला तो मैंने हटा दिया आपको, सिंपल सी बात, मेरी बात समझे कि नहीं? तो ये चीज अगर आपको क्लियर है तो कैलकुलेशन काफी फास्ट कर लेंगे। ये सिक्स है, ये सिक्स है, ये सिक्स है, ये सिक्स है। मैंने इसका डायरेक्ट निकालने का आपको तरीका क्या बताया जी? तरीका ये बताया कि यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, देखिए यहाँ पर डायरेक्ट मैंने कहा कि ये दोनों पैरेलल में है, उसके बाद सीरीज में है, सिंपल सी बात। सॉरी, दोनों सीरीज में है फिर आपस में पैरेलल है। सीरीज वाला मैंने डायरेक्ट बताया था, अ, तरीका आपको सी इक्विवेलेंट डायरेक्ट निकालने के लिए बता रहा हूँ। यहाँ six into six upon two into six, मतलब C one C two upon C one plus C two करेंगे तो यहाँ आ जाएगा। C one C two upon C one plus C two करेंगे तो यहाँ का आएगा। फिर ये दोनों आपस में पैरेलल है, पैरेलल है तो डायरेक्ट डायरेक्ट जोड़ने का मतलब ऊपर मैंने क्या किया सिक्स इंटू सिक्स, नीचे सिक्स प्लस सिक्स यानी टू इंटू सिक्स, और बीच में क्या करना है ऐड, यहाँ हो जाएगा सिक्स इंटू सिक्स, नीचे कितना हो जाएगा टू इंटू सिक्स। एक सिक्स कट जाएगा, एक सिक्स कट जाएगा, इससे कट करेंगे तो ये थ्री आ जाएगा, इससे कट करेंगे तो थ्री आ जाएगा। थ्री प्लस थ्री कितना हो गया सिक्स माइक्रोफैराडे आ गया। Six microfarad that means D option correct.